दोस्तों, rattanindia power की बात करें तो स्टॉक में फाइनली आज वही हुआ जिसकी बात मैंने लगातार पिछले वीडियो में बताई है कि इसमें ऑपरेटर का गेम भी चल रहा है, यानी बड़े फंड हाउस काफ़ी ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं और वो कभी भी प्रॉफिट बुक करेंगे। अब आप देख सकते हो कि रिजल्ट के पहले ही उन्होंने प्रॉफिट बुक करना ही सही समझा। अब रिजल्ट हमारे सामने कल होगा, हो सकता है रिजल्ट कमज़ोर हो तो फिर भारी गिरावट की संभावना बनेगी, क्योंकि स्टॉक बहुत ज़्यादा ऑलरेडी दौड़ चुका है। ऐसे में कोई रिस्क नहीं लेना चाहेगा और इसी वजह से आज भारी बिकवाली हुई। बहुत ज़बरदस्त आज वॉल्यूम हुआ है, यानी वॉल्यूम टॉपर भी बना है। अब आप देख सकते हो कि क्या इस स्टॉक में प्रॉफिट बुक करना चाहिए रिजल्ट के पहले या फिर रिजल्ट के बाद एक शानदार तेजी की संभावना बनेगी। वैसे कंपनी की तरफ से बहुत सारे डिसीजन लिए जा रहे हैं, आने वाले इसमें कंपनी अपने बिजनेस को रिस्ट्रक्चर करना चाहती है, एनसीएलटी की जो प्रॉब्लम है उससे बाहर निकलना चाहती है, लेकिन प्रॉब्लम तो है, लेकिन साथ में जो सेक्टर है उस पर सरकार का पूरा सपोर्ट मिल रहा है। ऐसे में आगे की क्या संभावना बनेगी और जो बड़ी डील हुई उसमें किस तरह से बिकवाली हुई वो भी जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले आज के कारोबार की बात कर ले तो स्टॉक की शुरुआत काफ़ी शानदारी 14.40 पर, यानी ज़बरदस्त शुरुआत की स्टॉक ने बिल्कुल फ्रेश हाई के साथ। क्लोजिंग थी सैटरडे की 13.85 के आसपास, इंट्राडे में 14.50 का हाई भी बना दिया। लेकिन जैसे स्टॉक 14.5 के आसपास पहुंचा प्रॉफिट बुकिंग होगी शुरू और इसने देखो 13.15 का लो बनाया। क्लोजिंग 13.15 के आसपास ही रही है, 5.05% की गिरावट के साथ। अब इंट्राडे का लो जो है वो 13.15 का, लेकिन हाई 14.50 का है। यह एक फ्रेश हाई आज बनी थी। बिल्कुल स्टॉक जो दौड़ना शुरू हुआ था 8-9 रुपये से, उसने 14.5 तक दौड़ लगा दी, लेकिन फिर आ गई प्रॉफिट बुकिंग। 52 वीक का लो देखे तो 3.05 का और हाई 14.50 का है, लेकिन अभी इसकी जो 52 वीक की हाई है वो 45 के आसपास है। उस लेवल से स्टॉक अभी भी बहुत नीचे है। अब वॉल्यूम में देख ही सकते हो आज तूफानी तेजी देखने को मिली। पिछले एक महीने पहले इसका 7 करोड़ का वॉल्यूम था, 5 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। 1 वीक पहले 12 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, 5 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी और सैटरडे को 91 लाख का डिलीवरी बेसिस में काम हुआ था। लेकिन आज देख सकते हो कि 40 करोड़ का बम्पर वॉल्यूम हुआ, यानी वॉल्यूम में पुराने रिकॉर्ड तोड़े और पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर 2 पे आ गया rattanindia power. तो किसी बड़े फंड हाउस ने आज बहुत ज़बरदस्त बिकवाली के, जिन्होंने निचले लेवल से खरीदारी की थी, रिजल्ट के पहले उन्होंने अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर ली और इस वजह से आज हमें ये भारी गिरावट देखने को मिली, वरना तेज़ी और आगे बढ़ सकती थी, लेकिन बल्क में बिकवाली हुई है और उसकी वजह से स्टॉक आया नीचे। अब आप देख सकते हो कि फिलहाल stock A S M list stage 3 में एक्टिव है और 10 मई 2024 से ये स्टेज 3 में आया था। इससे पहले देख सकते हो कि यह स्टेज 4 में था, तो फिलहाल ये ए एस एम लिस्ट 3 में है।
और थोड़ी सी इससे भी प्रॉब्लम होती है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि कल हमारे सामने रिजल्ट होगा। देखो कंपनी ने बाईस पाँच दो हज़ार चौबीस को रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है और ये डेट हमारे सामने आ चुकी है। और जो इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए ट्रेडिंग विंडो फिलहाल क्लोज है, तो वो देख सकते हो कि फ्राइडे को खुल जाएगी, यानी चौबीस तारीख को। तब कंपनी से संबंधित जो भी लोग हैं, चाहे बोर्ड के मेंबर्स हो या फिर कंपनी के एम्प्लॉयज हो या प्रमोटर ग्रुप से, वो नॉर्मल ट्रेडिंग कर पाएंगे, अपने शेयर ले पाएंगे या फिर बेच भी पाएंगे। अभी फिलहाल उनके लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज है सेबी के रूल्स के तहत, क्योंकि रिजल्ट के अंदर की सारी संभावना उनको पता होती है और ऐसे में उसका मिस यूज न करें, इसलिए इनसाइडर ट्रेडिंग को क्लोज रखा गया। अड़तालीस घंटे के बाद रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद वो ट्रेडिंग अपनी कर पाएंगे। अब बात कर ले अगर हम दिसंबर क्वार्टर की, तो रिजल्ट कमज़ोर रहा था काफ़ी ज़्यादा। आप देख सकते हो रिवेन्यू 806.38 करोड़ के आसपास था, जहाँ पे 5.1 परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पे हमें गिरावट देखने को मिली थी। Net income minus five hundred eighty six point nine seven crore के आसपास रही, जहाँ पे twenty two point three five percent की ईयर ऑन बेसिस पर हमें गिरावट देखने को मिली। Diluted EPS minus one point zero nine रहा, जहाँ पे twenty two point four seven percent की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली। Net profit margin minus seventy two point seven nine percent रहा, जहाँ पे twenty eight point nine two percent की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली। तो देख सकते हो कि ऑलरेडी ये रिजल्ट कमज़ोर था पिछला, और अगर ऐसा ही रिजल्ट इस बार भी रहा तो फिर स्टॉक के अंदर गिरावट भी होगी, क्योंकि स्टॉक बहुत ज़्यादा दौड़ चुका है। अब वैसे देखें तो स्टॉक में तेज़ी बनने के पीछे वजह रही कि I F L securities की तरफ से संजीव बसी ने इसमें अठारह रुपये का टारगेट दे दिया था। उनके हिसाब से पावर सेक्टर का ये एक नया गोल्ड है और ये आने वाले समय शानदार प्रदर्शन कर सकता है और इस वजह से इसमें तेज़ी बननी शुरू हुई थी। अब आप देखें तो कि rattanindia power में प्रमोटर की होल्डिंग 44.06 परसेंट के आसपास है, पब्लिक होल्डिंग यहाँ पे 55.94 परसेंट की है। रतन इंडिया इंटरप्राइजेस लिमिटेड के पास 19.81 परसेंट की होल्डिंग है और R R infra land private limited के पास भी 24.25 परसेंट की स्टेक है। और ये, ये देख सकते हो इस तरह से कि इस स्टॉक के अंदर बहुत सारा रिस्क भी है, क्योंकि जो रिस्क ले सकता है वही उसी को भारी रिवार्ड भी मिलता है। तो ये अभी फ़िलहाल इसके ऊपर जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है एनसीएलटी की, कंपनी कुछ सेटलमेंट कर रही है, वर्दे पार्टनर्स का सहयोग भी मिला है, लेकिन प्रॉब्लम अभी बनी हुई है। अब यहाँ पे जो आज इस स्टॉक के अंदर जो भारी भरकम बिकवाली देखने को मिली, उसकी संभावनाओं को देख लेते हैं आज की डील के माध्यम से। तो सुबह नौ बजकर तेईस मिनट पर 14.50 की प्राइस से twenty eight lakh sixteen thousand शेयरों की शानदार खरीदारी हुई, यानी बाजार खुलते ही यहाँ पे ज़बरदस्त खरीदारी का दौर शुरू हुआ। और उसी समय नौ बजकर तेईस मिनट पर 14.50 की प्राइस से 73 लाख शेयरों की बम्पर खरीदारी हुई, यानी किसी ने लगभग एक करोड़ शेयर खरीदे सुबह सुबह। और उसके बाद अगर आप देखें तो नौ बजकर चौबीस मिनट पर लगभग उसी समय 14.50 की प्राइस से seventy seven lakh seventy thousand शेयरों की एक बम्पर खरीदारी और हुई, यानी ये लगभग मिला के करीब एक करोड़ सेवेंटी लाख शेयर खरीदे गए। यानी अभी इसके लिए इतनी चिंताजनक बात नहीं है, क्योंकि अभी भी कोई बड़े फंड हाउस है तो इस लेवल पे अगर करोड़ों शेयर खरीद रहे तो आने वाले समय तेज़ी बनने की उम्मीद जगती है। फिर उसके बाद नौ बजकर छब्बीस मिनट पर फोर्टीन पॉइंट फोर फाइव की प्राइस से forty lakh ninety nine thousand शेयरों की किसी ने प्रॉफिट बुकिंग कर ली।
उसके बाद देख सकते हो नौ बजकर चौंतीस मिनट पर फोर्टीन पॉइंट फोर फाइव की प्राइस से eighty six lakh ten thousand शेयरों की बम्पर बिकवाली हुई, यानी किसी बड़े फंड हाउस ने ज़बरदस्त अपने शेयर बेचे, प्रॉफिट बुकिंग की है। फिर ग्यारह बजकर पचास मिनट पर थर्टीन पॉइंट एट जीरो की प्राइस से thirty nine lakh twenty five thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली और हो गई, यानी बिकवाली का दौर शुरू हुआ। फिर एक बजकर चौबीस मिनट पर थर्टीन पॉइंट टू जीरो की प्राइस से forty one lakh ninety six thousand शेयरों की एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग और हुई। और उसी समय लगभग थर्टीन पॉइंट टू फाइव की प्राइस से थर्टीन पॉइंट टू जीरो की प्राइस से thirty five lakh fifty four thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली और हुई। और इस हिसाब से देखें तो लगभग करोड़ के आसपास के शेयर बेचे गए। फिर दो बजकर बीस मिनट पर थर्टीन पॉइंट वन फाइव की प्राइस से seventy nine lakh forty five thousand शेयरों की एक बम्पर बिकवाली और हुई। तो ये क्लियरली समझ में आ रहा है कि सुबह सुबह इसमें करोड़ों शेयर खरीदे गए, लेकिन जैसे ही दोपहर हुई इसमें प्रॉफिट बुकिंग शुरू हुई। कुछ बड़े फंड हाउस ने बिकवाली शुरू कर दी क्योंकि कल रिजल्ट आने वाला है और हो सकता है कि रिजल्ट कुछ कमज़ोर है तो फिर यहाँ पे एक लोअर सर्किट का दौर कहीं शुरू ना हो जाए, इस हिसाब से यहाँ पे पहले ही प्रॉफिट बुक कर लिया गया है। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि आगे की क्या संभावना तो उसके पिवट लेवल के माध्यम से समझ लेते हैं। तो यहाँ से और गिरावट होती है तो इलेवन पॉइंट सेवन एट का पहला सपोर्ट है। अगर ये सपोर्ट टूट गया तो स्टॉक सीधा सेकंड सपोर्ट में नाइन पॉइंट सेवन टू पे आ जाएगा और इसका मतलब दस का स्तर टूटेगा, फिर गिरावट और बढ़ेगी। तीसरा सपोर्ट सीधा एट पॉइंट सिक्स एट के आसपास आ रहा है, यानी स्टॉक वहीं पे आ जाता है जहाँ से इसने लगभग शुरुआत की थी। अब पॉजिटिव माहौल बना तो फोर्टीन पॉइंट एट एट का फर्स्ट रेजिस्टेंस है जिसके आसपास स्टॉक ऑलरेडी आज पहुंचा। सेकंड रेजिस्टेंस 15.92 के आसपास है, यानी स्टॉक 16 तक जाता हुआ दिखाई देगा। और एक बार इसने 16 को क्रॉस कर लिया तो जो तीसरा रेजिस्टेंस है वो 17.98 का है, यानी अठारह रुपये, जो संजीव भसीन का टारगेट है। यानी तीसरा जो रेजिस्टेंस है वो संजीव भसीन के टारगेट के आसपास है। तो अगर रिजल्ट उम्मीद से बेहतर हुआ और इस बार कंपनी ने अपना लॉस कम कर लिया तो फिर आने वाले समय ये 18 को आराम से क्रॉस कर सकता है और तूफानी तेजी भी बता सकता है। तो सारा का सारा दारोमदार अब कल के रिजल्ट पे। तो जैसे ही कल रिजल्ट डिक्लेयर होगा उसको हम जरूर डिस्कस करेंगे, उसको एनालिस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि कितना बेहतर रिजल्ट रहा है और क्या कमजोरी रह गई कंपनी के अंदर और आने वाले समय आगे की क्या संभावना बनेगी, वो सारी रणनीति उस रिजल्ट के बाद में ही हमें समझ में आएगी। तो इसके लिए हमें कल का वेट करना होगा। जैसे रिजल्ट आएगा उसको ज़रूर हम उसके बारे में आपके साथ में वीडियो शेयर करेंगे। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.